स्वेज नहर लाल सागर और भूमध्य सागर को संबद्ध करने वाली एक नहर है। सन अठारह सौ उनसठ में एक फ्रांसीसी इंजीनियर फर्डिनेंड की देखरेख में स्वेज नहर का निर्माण शुरू हुआ था। यह नहर आज एक सौ पैंसठ किलोमीटर लंबी, 60 मीटर चौड़ी और 10 मीटर गहरी है। स्वेज नहर 10 वर्षों में बनकर तैयार हो गई थी। सन अठारह सौ उनहत्तर में यह यातायात के लिए खोल दी गई थी। पहले केवल दिन में ही जहाज नहर को पार करते थे, पर अठारह सौ सत्तासी से रात में भी पार करने लगे। अठारह सौ छियासठ में इस नहर के पार होने में 36 घंटे लगते थे, पर अब 18 घंटे में से कम समय लगता है। यह वर्तमान में मिस्र देश के नियंत्रण में है। इस नहर का चुंगी कर बहुत अधिक है। इस नहर की लंबाई पनामा नहर की लंबाई से दुगनी होने के बाद भी इसमें पनामा नहर के खर्च का तीसरा हिस्सा ही लगता है। इस नहर का प्रबंध पहले स्वेज कैनाल कंपनी करती थी, जिसके आधे शेयर फ्रांस के थे और आधे तुर्की, मिस्र और अन्य अरब देशों के थे। बाद में मिस्र और तुर्की के शेयरों को अंग्रेजों ने खरीद लिया था। अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में एक अंतर्राष्ट्रीय उपसंधि के अनुसार यह नहर युद्ध और शांति दोनों कालों में सब राष्ट्रों के जहाज़ों के लिए बिना रोक टोक समान रूप से आने जाने के लिए खुली थी। किंतु अंग्रेजों ने 1904 ईस्वी में इसे तोड़ दिया और नहर पर अपनी सेनाएं बैठा दी और उन्हीं राष्ट्रों के जहाज़ों को आने जाने की अनुमति दी जाने लगी जो युद्धरत नहीं थे। उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में स्वेज कैनाल कंपनी और मिस्र सरकार के बीच यह निश्चय हुआ कि कंपनी के साथ निन्यानवे वर्ष का पट्टा रद्द हो जाने पर इसका स्वामित्व मिस्र सरकार के हाथ में आ जाएगा। उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में मिस्र में ग्रेट ब्रिटेन के विरुद्ध आंदोलन छिड़ा और अंत में उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में एक करार हुआ जिसके अनुसार ब्रिटेन की सरकार कुछ शर्तों के साथ नहर से अपनी सेना हटा लेने पर राजी हो गई। मिस्र ने इस नहर का उन्नीस सौ छप्पन में राष्ट्रीयकरण कर अपने अधिकार में पूरी तरीके से ले लिया। ये थी स्वेज नहर के बारे में बेहद ही उपयोगी जानकारी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और ऐसी ही उपयोगी जानकारी आगे भी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching. अगले वीडियो वीडियो आने तक जय हिंद।